Good morning, my dear students, साथ पढ़ें हम लोग Difference between conductor and insulator ठीक है, सुचालक और कुचालक में क्या आंतर होता है? ये दो नंबर में कोश्चन पुछा हुआ है, इसमें लगा हुआ भी अस्टार है, टू मार्क्स के लिए तो आप लोग को पूछ सकता है कि दोनों के बीच में अंतर बताईए, तो एक तरफ हम लोग conductor लिखेंगे, एक तरफ insulator, ठीक है, तो conductor जो होता है, वो हम लोग को पता भी है, कि conductor जो होता है, जो अपने उपर electricity को flow होने देता है, ठीक है, वैसे substance को हम लोग conductor बोलते हैं, ठीक है, कि the substance which allows the flow of electricity through them is called conductor, और वैसे substance जिस पर electricity flow नहीं करता है, ठीक है, जिससे electricity flow नहीं करेगा, उस substance को क्या बोलेंगे, insulator, ठीक है, तो आफिर कैसे conductor में electrons flow करता है, electricity flow करता है, ठीक है, तो conductor में इसलिए flow करता है, क्योंकि उसमें large number of free electrons होते हैं, पहले से उपस्तित होते हैं, free electrons, जिसके motion करने के कारण conductor में क्या होता है, वो electricity develop होता है, लेकिन insulator में develop क्यों नहीं करता है, क्योंकि उसमें free electrons नहीं होते हैं, ठीक है, यसलिए क्या होता है, उसमें electricity develop नहीं होता है, ठीक है, हम लोग conductor का example देख सकते हैं ठीक है जितने भी metals हैं फिरसी पर उखलब सभी conductor का लेंगे ठीक है human body ये भी आपका example हो जाए conductor का water, earth ठीक है और insulator का example होगा जितना भी non-metals होगा सब insulator हो जाएगा wood, plastic, road, rubber ये सब क्या हो जाएगा insulator तो question आप लोगों को पुछेगा write the difference between conductor and insulator तो याद रखना है ठीक है ये तीनोट point को लिखना है इसमें ठीक है कि पहला लिखेगा कि वैसे substance जो जिससे electricity flow करता है उसको बोलते conductor और वैसे substance जिससे electricity flow नहीं करता है उसको बोलते insulator ठीक है conductor के पास free number free electrons जो होता है वो बहुत चाद मात्रा में होता है इसलिए उसे current flow करता है insulator में free electrons नहीं होता है इसलिए उसे current flow नहीं करता है ठीक है फिर example लिखेजेगा ठीक है कि सभी metals human body water अर्थ ये हो जाएगा conductor all non metal plastic rod wood rubber ये से हो जाएगा insulator तो ये दोनो तीनो point को आद रखना है ठीक है